हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ऑनलाइन स्टडी यूट्यूब चैनल में। मैं नयंत कुमार। यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करेंगे यूपी टेट का ऑनलाइन कब फॉर्म फिल किया जाएगा उसके बारे में। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यूपी टेट के लिए आवेदन दिसंबर के अंत तक, तो इसी दिसंबर के अंत तक दोस्तों ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे और फरवरी के अंत तक उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा कराने की तैयारी है। तो दोस्तों यहाँ पे बोर्ड ने इसको लेकर के साफ कर दिया है कि कब जो है कि आपका ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा और कब जो है कि आपका पेपर कराया जाएगा। तो चलिए पूरी जानकारी इस पेपर के कटिंग में हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इलाहाबाद के प्रयागराज के लिए ये दोस्तों ये जारी किया गया था वहीं के पेपर में, और सभी यूपी के सारे पेपरों में इसको जारी किया गया था। तो यहाँ पे बात करेंगे परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपी टीईटी 2020 के लिए आवेदन पत्र प्रक्रिया इसी महीने के अंत तक शुरू हो सकती है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से शासन के पास यूपी टीईटी कराए जाने का प्रस्ताव तैयार करके भेजा गया। शासन के पास भेजे गए प्रस्ताव में यूपी टीईटी के लिए आवेदन प्रक्रिया दिसंबर के अंत तक शुरू हो करनी है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि अनुमति मिली तो फरवरी के अंत तक यूपी टीईटी करा ली जाएगी। एनसीटीई की ओर से एक बार फिर टीईटी पास करने के लिए बाद उसे हमेशा मान्य होने के लिए को लेकर अभी तक कोई निर्णय नहीं है, होने से यूपी टीईटी पर निर्णय में दे रही है। तो दोस्तों ये जो है कि नीचे आप देख सकते हैं जो एनसीटीई ने अभी जस्ट एक कमेटी बैठाया था जिसमें कहा था कि लाइफ टाइम वैलिडिटी होगी, तो उसके लिए यहाँ पे हमेशा मान्य होने के लिए को लेकर अभी तक कोई निर्णय नहीं होने से यूपी टीईटी पर निर्णय में देरी हो रही है। तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा देरी इसलिए हो रही है क्योंकि एनसीटीई जो मान्यता या वैधता बढ़ाने वाली है उसको लेकर के अभी कोई आदेश नहीं आया, तो उसको अभी देखा जा रहा है। वैसे जस्ट आदेश आता है या नहीं आता है तब भी दिसंबर के लास्ट तक आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी और फरवरी के अंत तक आपके पेपर करा लिए जाएंगे। तो आशा करते हैं कि दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो अच्छे लगे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ, तब तक ले बाय बाय।